Hello everyone, good morning all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। आ जाइए एक बार जल्दी से फटाफट से क्लास को शेयर करके। सीधा क्वेश्चन ही लगाया भाई, ठीक है ना। समय को बचाना चाहिए, मैं हमेशा मानता हूँ इस चीज़ को कि जितना समय आप बचा सकते हैं अपने जीवन में उतना बचाइए। उस दिन गाड़ी में चलते हुए, मतलब एक कैब से ट्रैवल करते हुए मैंने ये एहसास किया, शायद आपने भी पहले कभी एहसास किया होगा कि स्पीड सच में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टाइम के। जैसे जैसे अगर आप देखेंगे कि टाइम को ऐसे हम लिखते हैं ना, distance equals to speed into time, इस तरीके से आप लिखते हैं। तो अगर आप जैसे जैसे करके भाई टाइम को कम करना चाहते हैं, वैसे आपको स्पीड अपनी बढ़ानी पड़ेगी। अगर आप स्पीड अपनी तेज़ करते हैं तो उतना ही कम जो टाइम है वो लगेगा आपका, उतना ही कम टाइम आपका कंज्यूम होगा। और पता है, मैंने सच में उस बात को सोचते हुए पता है क्या सोचा कि अगर हम अपनी किस्मत को, अगर हम वाकई में देखें, अगर हम अपनी किस्मत को ना तेज़ करना चाहते हैं तो हमें दोनों चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, दोनों चीज़ों को यूज़ करना पड़ेगा। गति बढ़ानी पड़ेगी, समय कम करना पड़ेगा। और जिस चीज़ को लेकर हम रोते रहते हैं कि हमारा लक काम नहीं कर रहा, हमारी किस्मत काम नहीं कर रही, मुझे लगता है वो बेहतर तरीके से काम करेगी, वो अपना एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करेगी हमारे जीवन में, हमारी ज़िंदगी में। ठीक है, उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ आप मेरी बात से सहमत होंगे और इसी सहमति के साथ स्टार्ट करते हैं क्लास को। चलिए ज़रा हटके बहुत बहुत स्वागत है आजमगढ़ की धरती से आपका। किट्टू जी, रुचि जी, प्रीति जी, पिंकी जी, मोहिनी सम्राट, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस क्लास में। क्लास को एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए फटाफट से। लगाते हैं पहला सवाल। देखो कितनी खुशी मिलती है ना पहला क्वेश्चन देख के, कितना एक अलग अनुभव होता है हमें कि यार अच्छा आज ये वाले क्वेश्चन होने वाले हैं, आज तो मज़ा आएगा, मतलब आज तो सारे के सारे क्वेश्चंस हम डील कर लेंगे। तो चलो देखते हैं कितने क्वेश्चंस आप डील कर पाएंगे और कितनी चीज़ों को मैं आपको नया समझा पाऊंगा। सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य का संबंध कहाँ से नहीं है? Which of the following does not belongs to Gujarat. निम्नलिखित में से वो कौन सा Folk Dance है जिसका संबंध गुजरात से नहीं है? ऑप्शन है गरबा, डांडिया, विदिशिया या फिर विनछुड़ो। क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? विनछुड़ो। देखिए अगर हम बात करें सर गरबा के बारे में, तो गरबा का संबंध गुजरात से है, हम जानते हैं। डांडिया रास का संबंध भी हम सभी लोग जानते हैं, गुजरात से ही आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर आपने तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा है तो वहां पर आपने ये भी देखा होगा। अगर आपने तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा है तो ये भी देखा होगा। दिक्कत पता है कहाँ आती है? दिक्कत आती है ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी में, कि विनछोड़ो के बारे में हमने शायद सुना नहीं होगा और विदेशिया के बारे में शायद हमने सुना होगा बट याद नहीं है कि गुजरात से संबंध है या नहीं है।
मगर अगर हम इसकी बात भी करें ना विंछूड़ों की, तो इसका संबंध भी भारत में किस राज्य से देखने के लिए मिलेगा? इसका संबंध भी आपको गुजरात से ही देखने के लिए मिलेगा। एक और पूछूंगा, तिपाणी का संबंध भारत में किससे मिल जाएगा? तिपाणी का संबंध भारत में किससे है? विदेशिया की अगर हम बात करें तो ये विदेशिया ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है। विदेशिया इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। और भारत में किस राज्य से संबंध रखता है? तो भारत के बिहार राज्य से ये संबंध रखते हुए आपको नजर आएगा। मतलब ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है। दो दिन पहले एक सवाल पढ़ाया था एक स्तूप से संबंधित, बताइए कमेंट करके केसरिया स्तूप भारत में कहां पर मौजूद है? केसरिया स्तूप जो आपको मिल जाएगा, जिसे बौद्धिस्ट से संबंधित सबसे बड़ा स्तूप बताया गया है, बताइए केसरिया स्तूप भारत में कहां पर मौजूद है? ठीक है, बताइए केसरिया स्तूप भारत में कहां पर मौजूद है? एक और सवाल आपसे पूछा है, तिपाणी का अर्थ किससे रहेगा? तिपाणी का संबंध भी गुजरात से ही आपको देखने के लिए मिलेगा। कहां से संबंधित? तिपाणी भी गुजरात से। विजय रूपाणी मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उनसे याद रखा है मैंने तिपाणी। इसके अलावा इसे इंटेंजिबल लिस्ट में जोड़ने की बात की गई है। किस लिस्ट में? इंटेंजिबल लिस्ट में इसे जोड़ने की बात की गई है। अगर हम बात करें किसकी? गरबा की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अब आएगा सर असली मजा, अब आएगा असली स्वाद। अगर आप देखेंगे तो अब मिलेंगे आपको बढ़िया क्वेश्चंस। सवाल है, निम्नलिखित शास्त्रीय नृत्यकियों में से किसे 2003 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? वो कौन मिलेगा सर जिसे साल 2003 में सम्मानित किया गया है पद्म विभूषण पुरस्कार से? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है सोनल मानसिंह, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है कुमुदिनी लेखिया, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है शोभना नारायण, या फिर ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है सुनायाना हजारीलाल। दीजिए सर सवाल का सही जवाब। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है सर, जबरदस्त क्वेश्चन है। कम से कम इस तरीके के क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे एग्जाम में। वो बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन आपको मिलेगा जिसे 2003 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें कुमुदिनी लेखिया जी की, इनका संबंध भारत में किस डांस से है? तो इनका संबंध classical dance कथक से आपको देखने के लिए मिलेगा। मान लीजिए एग्जाम में डायरेक्ट ये सवाल पूछ लिया गया कि कुमुदिनी लेखिया का संबंध निम्नलिखित में से किस डांस से है, तो आप क्या जवाब देंगे? इनका संबंध आपको कथक से मिल जाएगा। इनकी अगर हम बात करें कुमुदिनी लेखिया जी की, तो इन्हें साल उन्नीस सौ सतासी में पद्मश्री और 2010 में पद्म भूषण दिया गया था। साल उन्नीस सौ सतासी में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, पद्मश्री पुरस्कार से, और साल 2010 में इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कौन से पुरस्कार से? तो पद्म भूषण पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया था। शोभना नारायण की अगर हम बात करें कि शोभना नारायण का संबंध भारत में किस राज्य से या फिर किस नृत्य से है, तो इनका संबंध भी आपको देखने के लिए मिलेगा कथक से।
किस classical dance से संबंध है इनका? तो इनका संबंध भी कथक से ही देखने के लिए मिलेगा और इन्हें सम्मानित किया गया किस पुरस्कार से? पद्मश्री से उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में। किस पुरस्कार से इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? कौन सा साल था? साल था उन्नीस सौ बानवे, 1992 की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा सुनयाना हजारीलाल, सुनयाना हजारीलाल की अगर हम बात करें तो इनके बारे में क्या फेमस है? इनके बारे में फेमस है बनारस घराने से संबंध रखते हैं। इसके अलावा कथक और साल 2011 में पद्मश्री, 2011 में पद्मश्री, 2011 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। कौन सा classical dance? तो कथक classical dance से संबंध है। घराना अगर पूछता है तो बनारस घराने से संबंध है। किस घराने से संबंध है? बनारस घराने से संबंध आपको देखने के लिए मिलेगा। सवाल का सही जवाब है Sonal Mansingh, option number A. ठीक है, जब आप डांस के बारे में पढ़ेंगे तो आपको एटलीस्ट इतनी इंफॉर्मेशन, इतनी जानकारी तो प्राप्त करनी ही पड़ेगी। क्लियर? सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब है Sonal Mansingh, option number A. Next question देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, तरंग मेल डांस का संबंध भारत में किस राज्य से है? एक डांस आपको मिल जाएगा, डांस का नाम है तरंग मेल डांस। इस तरंग मेल डांस का संबंध भारत में किस राज्य से है? अगर अभी भी समझ नहीं आया तो आप टिक करके देख लो। फुगड़ी, फुगड़ी का संबंध भारत में किस राज्य से है? अभी भी समझ नहीं आया तो आप टिक कर लो। दश अवतार, दश अवतार का संबंध भारत में किस राज्य से है? अभी भी समझ नहीं आया तो और बारे बहुत सारे डांस हैं, जैसे घोड़ी मोड़नी एक डांस मिल जाएगा, घोड़ी मोड़नी एक डांस मिल जाएगा। इसके अलावा अगर अभी भी समझ नहीं आया तो एक और डांस मिल जाएगा, डांगर, डांगर नृत्य की यहाँ पर हम बात करते हैं। अभी भी समझ नहीं आया तो और भी डांस मिल जाएंगे सर इस राज्य से संबंधित, जैसे एक डांस आपको मिल जाएगा यहाँ पे देखनी देखने के लिए, और एक कुनबी डांस मिल जाएगा। एक डांस आपको मिल जाएगा देखनी, और एक डांस यहाँ पर आपको मिल जाएगा देखने के लिए कौन सा, कुनबी। इन सभी डांस का संबंध भारत में किस राज्य से है? सारे के सारे folk dance हैं सर, और सभी का संबंध भारत के सबसे छोटे राज्य से है, smallest state in the area, क्षेत्रफल की दृष्टि से स्मॉलेस्ट एरिया वाइज स्टेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा गोवा की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। गोवा लिबरेशन डे मनाता है सालाना 19 दिसंबर को, 19 दिसंबर 1961 इसे पुर्तगालियों से आज़ाद किया गया था, इसीलिए यह आज़ादी हमने ली थी। इसके साथ साथ अगर हम बात करें सर गोवा के संबंध में तो सावंत यहाँ के आपको चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर विधानसभा की जो सीटें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी उनकी संख्या है 40, 40 सीट्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर, एग्जाम में आता है तो आपको जवाब देना है। सारे के सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, रोशन कुमारी का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से है? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लास को एक बार लाइक और फटाफट से क्लास को एक बार शेयर भी कर दीजिए। रोशन कुमारी का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से है? अगर हम बात करें सर कथक के बारे में, तो कथक नॉर्थ इंडिया से संबंधित, नॉर्थ इंडिया से संबंधित एक फेमस classical dance आपको देखने के लिए मिलेगा, जिसका मेन उत्तर प्रदेश यूपी वाले क्षेत्र में मिलेगा। उड़ीसी की अगर हम बात करें तो भारत में उड़ीसा राज्य से ये संबंधित मिल जाएगा। भरतनाट्यम की अगर हम बात करें, तमिलनाडु से संबंधित आपको सबसे पुराना, सबसे प्राचीन ओल्डेस्ट classical dance आपको देखने के लिए मिलेगा। ओल्डेस्ट classical dance यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा भरतनाट्यम की बात करें। इसके अलावा कथकली की अगर हम बात करें तो भारत में कौन सा राज्य आपको देखने के लिए मिल जाएगा? यहाँ पर हम बात कर रहे हैं केरल राज्य की, ठीक है। मोहिनीअट्टम की अगर हम बात करें, मोहिनी आट्टम की अगर हम बात करें तो मोहिनी आट्टम का संबंध भी भारत में किस राज्य से है? केरल राज्य से ही मोहिनी आट्टम का संबंध भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। रोशन कुमार जी का संबंध या रोशन कुमारी जी का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से आपको मिल जाएगा? अगर हम बात करें, पद्मश्री से सम्मानित किया गया था साल उन्नीस सौ चौरासी में, पद्मश्री से सम्मानित किया गया था साल उन्नीस सौ चौरासी में, 1984 में। घराना कौन सा मिल जाएगा? जयपुर घराना मिल जाएगा रोशन कुमारी जी का। जयपुर घराने से संबंधित आपको ये मिल जाएंगी। सवाल का सही जवाब क्या है? अभी तक हर एक विद्यार्थी ने गलत दिया है। सवाल का सही जवाब है कथक। सवाल कहाँ पूछा गया? सीजीएल 2022 के एग्जाम में। सवाल कहाँ पूछा गया? सीजीएल 2022 में। 2022 में इतना पूछा है, हो सकता है इसके आगे पूछ ले कि किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, कब किया गया, कौन से घराने से संबंध है, ये भी एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। क्लियर, समझ आ गया, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। कथक सवाल का सही जवाब है, बाकी स्क्रीन पर लिखे हुए सारे के सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शास्त्रीय नृत्य चित्रों चित्रों के प्रतीक के लिए चेहरे पर विभिन्न रंगों का उपयोग करता है? रंगों की अगर हम बात करें तो वो लाल रंग की बात कर रहा है। रंगों की अगर हम बात करें तो वो हरे रंग की बात कर रहा है। रंगों की अगर हम बात करें तो वो काले रंग की बात कर रहा है। रंगों की अगर हम बात करें तो वो पीले रंग की बात कर रहा है। इन सभी रंगों में क्या-क्या दर्शाया गया है? मतलब लाल रंग क्या दर्शाता है, हरा रंग क्या दर्शाता है, काला रंग क्या दर्शाता है और पीला रंग क्या दर्शाता है। ये क्वेश्चन मैं मेरी जब क्लास लेता हूँ पेड बैच में वहां पर पढ़ाता हूँ, तो भाई जो मेरे पेड क्लासेस के पुराने स्टूडेंट्स भी हैं वो बता सकते हैं कि कौन सा रंग क्या दर्शाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें सर, इसमें रामायण और महाभारत के बारे में कहीं ना कहीं वर्णन आपको दिखाई देता है। रामायण और महाभारत के बारे में, महाभारत के बारे में कहीं ना कहीं वर्णन आपको नजर आएगा। अब जवाब दीजिए, सवाल का सही जवाब क्या है?
हरा रंग दर्शाता है रिचनेस, डिसेंसी को, बहुत बढ़िया। सारे के सारे लाल रंग क्रोध को दर्शाता है, काला रंग क्या दर्शाता है? एविल को दर्शाता है। येलो क्या दर्शाता है भाई? सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, मैंने सारे पढ़ा रखे हैं मेरी पेड क्लासेस में, आपको पता होना चाहिए। पीडीएफ कहाँ से मिलेगा सर? इस क्लास की पीडीएफ आपको मिल जाएगी मेरे व्हाट्सअप ग्रुप से, triple eight two one zero three nine one five, ये मेरा व्हाट्सअप ग्रुप है, यहाँ से आप इस क्लास की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। सवाल का सही जवाब क्या है सर? सवाल का सही जवाब आपको मिल जाएगा कथकली। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है कथकली। इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। किस राज्य से संबंधित है? तो भाई केरल राज्य से संबंधित है। और कल आपने देखा होगा कि कोच्चि के अंदर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा फ्लैग ऑफ किया गया है भारत की पहली वाटर मेट्रो को। वाटर मेट्रो को फ्लैग ऑफ किया गया है कहां पर? तो कोच्चि के अंदर। केरल से संबंधित हमने स्टेट में आठ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़े हैं हाल फिलहाल में। कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? आठ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वो आठों के आठ आपके दिमाग में घूम जाने चाहिए इस क्वेश्चन को पढ़ते हुए, ठीक है, क्लियर है? जिसके पास दो शास्त्रीय नृत्य हैं, बहुत बढ़िया। उम्मीद करता हूं सारे के सारे पॉइंट समझ आ गए। ये आपको फिल करना है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल कहता है who among the following is known as pioneering dancing educationist and prominent Mohiniyattam exponent. सवाल है निम्नलिखित में से किसे एक अग्रणी नृत्य शिक्षावादी, शिक्षाविदा और एक प्रमुख मोहिनीअट्टम प्रतिपादक के रूप में जाना जाता है? कौन है जिनका संबंध मोहिनीअट्टम से यहां पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा? सीधा सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जवाब देने की कोशिश कीजिए सर। नाम आपके सामने लिखे हुए हैं। माधवी मुदगल की अगर हम बात करें तो किससे संबंध है माधवी मुदगल जी का? माधवी मुदगल जी का संबंध आपको मिल जाएगा उड़ीसी classical dance से। किससे? उड़ीसी classical dance से आपको इनका संबंध देखने के लिए मिलेगा। शगुन भूटानी की अगर हम बात करें किससे संबंधित मिल जाएंगे तो भाई उड़ीसी classical dance से इनका भी संबंध आपको देखने के लिए मिलेगा। मोहन राव कलिन पुरकार साहब की अगर हम बात करें, इनका संबंध किससे मिल जाएगा? इनका संबंध आपको कथक से देखने के लिए मिलेगा। और किस घराने से? तो ये जयपुर घराने से संबंध रखते थे। जयपुर घराना यहाँ पर लिख लीजिएगा जरूर। और नृत्य की अगर हम बात करें तो कौन सा डांस? तो कथक यहाँ पर इस पॉइंट का सही जवाब रहेगा। सवाल का सही जवाब क्या हो जाता है? निम्नलिखित में से कौन है जिन्हें मोहिनीअट्टम के लिए भी आप जानते हो? तो सवाल का सही जवाब है डॉक्टर कनक रेले। डॉक्टर कनक रेले इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। मतलब ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है डॉक्टर कनक रेले। एक चीज और याद रखिएगा सर कि अगर हम बात करें मोहिनीअट्टम की तो भारत में किस राज्य से संबंधित नृत्य मिल जाएगा? तो ये केरल से संबंधित नृत्य आपको देखने के लिए मिलेगा। बेसिक मगर इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। सवाल कहता है which of the following festival known as Vijay Utsav. निम्नलिखित में से किस फेस्टिवल को आप विजय उत्सव के नाम से भी जानते हैं? क्लास को एक बार लाइक और फटाफट से एक बार शेयर कर दीजिए। Which of the following is also known as Vijay Utsav. निम्नलिखित में से किसे आप विजय उत्सव के नाम से भी जानते हो? हम्पी फेस्टिवल, गंगा सागर मेला, पुष्कर मेला या फिर कोणार्क डांस फेस्टिवल। क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? अगर हम बात करें गंगा सागर मेला के बारे में तो ये हुगली नदी के किनारे मनाया जाने वाला, हुगली रिवर के किनारे मनाया जाने वाला पर्व है। बात कर रहे हैं हम किसकी? पश्चिम बंगाल की, वेस्ट बंगाल की। पुष्कर फेयर के बारे में हम ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। राजस्थान, राजस्थान अजमेर डिस्ट्रिक्ट में पड़ जाएगा। कोणार्क डांस फेस्टिवल की बात करें तो भाई उड़ीसा, कोणार्क की बात यहाँ पर हम कर रहे हैं। क्लियर? सवाल का सही जवाब क्या बचता है? सवाल का सही जवाब बचता है सर हम्पी फेस्टिवल। हम्पी किसकी राजधानी हुआ करती थी? तो विजयनगर की राजधानी हुआ करती थी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी, कैपिटल आपको मिल जाएगी। इसके साथ साथ याद रखिएगा हरिहरा, हरिहरा और बुक्का, ये सभी चीजें हमने कहाँ पढ़ी थी? ये सब चीजें हमने पढ़ी थी हमारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट वाली क्लास में। कौन सी क्लास में? वर्ल्ड हेरिटेज साइट की जो हमारी क्लास हमने पढ़ी थी उसमें हमने इस इंफॉर्मेशन को भी प्राप्त किया था। अगर आप डेली बेसिस पर क्लास लेते हैं तो इस चीज़ को आप जानते हैं। ठीक है, क्लियर है? किसी प्रकार की कोई दिक्कत समस्या उम्मीद करता हूं नहीं पैदा हुई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है Kuchipudi classical dance is accompanied with which type of music. सवाल है कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य किस प्रकार के संगीत के साथ किया जाता है? वो किस प्रकार का संगीत आपको देखने के लिए मिलेगा जहां पर कुचिपुड़ी क्लासिकल नृत्य आपको होते हुए नजर आएगा। कुचिपुड़ी की अगर हम बात करें तो भारत में आंध्र प्रदेश राज्य से संबंध आपको मिल जाएगा कुचिपुड़ी classical dance का। इसके साथ साथ वो कुचेलापुरम नाम का, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट पे भी सवाल पड़ा था हमने कि कहाँ से ये संबंधित मिल जाएगा, किस डिस्ट्रिक्ट से ये संबंधित मिल जाएगा, कैसे इसका नाम कुचिपुड़ी पड़ा है, ये क्वेश्चंस भी हमने डील किए हैं अपनी क्लासेस में। चलिए, कौन से म्यूजिक की बात कर रहा है सर वो? कजरी म्यूजिक की, इसके अलावा चेटी म्यूजिक की, कर्नाटक म्यूजिक की, या फिर कर्नाटिक म्यूजिक की, या फिर हिंदुस्तानी म्यूजिक की। इसके साथ साथ वाद्य यंत्र भी पूछता है वो कि किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का संबंध है किस classical dance से। इस प्रकार के क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। सवाल का सही जवाब है कर्नाटिक म्यूजिक की यहाँ पर वो बात कर रहा है। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है कर्नाटिक म्यूजिक। इस क्वेश्चन का सही और सटीक जवाब आपको देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है Bhimavati Devi is an exponent of which Indian dance form. Bhimavati Devi किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य से संबंधित आपको मिल जाएंगी? क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? स्टोरी ऑफ भगवत पुराण। बहुत बढ़िया भाई।
भीमावती देवी जी की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, निम्नलिखित में से किस classical dance से भीमावती देवी जी का संबंध यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा? फटाफट जवाब दीजिए। खुशबू शुक्ला जी बहुत बढ़िया, मनीषा जी बहुत अच्छे। चलिए जी, क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, बेसिक क्वेश्चन है सर, जवाब देने का प्रयास कीजिए फटाफट से। सवाल है, भीमावती देवी जी का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा? ऑप्शन है चाऊ डांस, मणिपुरी डांस, कथकली या फिर उड़ीसी नृत्य। चाऊ की अगर हम बात करें सर, तीन प्रकार के यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। कौन कौन से? सबसे पहले मिल जाएगा यहाँ पर आपको मयूरभंज चाऊ, मयूरभंज चाऊ नृत्य मिल जाएगा जिसका संबंध है उड़ीसा से, ठीक है, जिसका संबंध आपको कहाँ से मिल जाएगा? जिसका संबंध आपको यहाँ पर उड़ीसा से मिल जाएगा। इसके अलावा एक और हम बात करें तो यहाँ पे पुरलिया चाऊ आपको देखने के लिए मिल जाएगा, पुरलिया चाऊ यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। किस राज्य से संबंध? वेस्ट बंगाल। सराय सराय केला चाऊ यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, किस राज्य से संबंधित मिल जाएगा? तो इसका संबंध यहाँ पर आपको मिल जाएगा झारखंड से। इसके अलावा मणिपुरी classical dance की अगर हम बात करें, मणिपुर से संबंध रखता है, ठीक है, किस राज्य से? तो मणिपुर से। कथकली की अगर हम बात करें तो पीछे हम पढ़कर आए हैं और कलर वाला क्वेश्चन भी हमने पढ़ा था, तो यहाँ पर केरल हो जाएगा। उड़ीसी की बात करें, उड़ीसा का। भीमावती देवी जी का संबंध भारत में किस classical dance से है? तो मणिपुरी इस सवाल का सही और सटीक जवाब रहेगा। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है, मणिपुरी इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, which of the following dance forms is associated with the state of Arunachal Pradesh. निम्नलिखित में से वो कौन सा classical dance है या निम्नलिखित में से वो कौन सा डांस है, क्लासिकल नहीं केवल डांस, निम्नलिखित में से वो कौन सा डांस है जिसका संबंध अरुणाचल प्रदेश से आपको देखने के लिए मिलेगा? पनवड़िया नृत्य का, धमन नृत्य का, बुइया का या फिर गरबा का? चलिए जवाब दीजिए एक बार फटाफट से, किससे संबंधित मिल जाएगा यहाँ पे? Form is associated with Arunachal Pradesh. क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? फटाफट से जवाब देने की कोशिश कीजिए। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पनवड़िया नृत्य की अगर हम बात करें, हिमाचल प्रदेश आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। पनवड़िया नृत्य की अगर हम बात करें या धमन की अगर हम बात करें, पनवड़िया पर सवाल बनता है तो बिहार सवाल का सही जवाब रहेगा। पनवड़िया नृत्य का संबंध किससे है? बिहार से। धमन का नृत्य किससे है? हिमाचल प्रदेश से। गरबा का संबंध किससे मिल जाएगा? यहाँ पर गुजरात से। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें बुइया नृत्य का संबंध भारत में किस राज्य से है, तो इसका संबंध आपको मिल जाएगा अरुणाचल प्रदेश से, जिसे डेंसिटी में मतलब जनसंख्या घनत्व के अनुसार भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कहा गया है। सबसे अधिक वाला बिहार, सेकंड नंबर पे वेस्ट बंगाल और थर्ड नंबर पे केरल राज्य आपको देखने के लिए मिलेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है which of the following folk dances does not belongs to the state of Madhya Pradesh. निम्नलिखित में से वो कौन सा folk dance है जिसका संबंध मध्य प्रदेश से नहीं है? इसका मतलब ये है तीन ऐसे मिलेंगे जिनका संबंध मध्य प्रदेश से मिलेगा। लेट शो हो रहे हैं क्वेश्चन मेरे फोन में, एक बार ऑफ करके ऑन कर लीजिए, प्रॉपर टाइम पे शो होंगे। चलिए सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जवाब देने की कोशिश कीजिए। निम्नलिखित में से वो कौन सा folk dance यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा जिसका संबंध आपको मिल जाएगा मध्य प्रदेश से नहीं, और अगर मध्य प्रदेश से नहीं है तो किस राज्य से है? एक सवाल ये भी बनता है। एक और सवाल बनता है, भेदीना कलम फेस्टिवल का संबंध भारत में किस राज्य से है? भेदीना कलम फेस्टिवल का संबंध, भेदीना कलम फेस्टिवल का संबंध भारत में किस राज्य से है? अगर हम बात करें सर, फूलपत्ती मध्य प्रदेश, मटकी मध्य प्रदेश, जवारा मध्य प्रदेश, तीनों का संबंध भारत में किस राज्य से है? तीनों का संबंध भारत में मध्य प्रदेश से है। लाहो की अगर हम बात करें तो लाहो का संबंध याद रखिएगा मध्य प्रदेश से नहीं है। किस राज्य से मिल जाएगा? तो इसका संबंध आपको मिल जाएगा मेघालय राज्य से। किस राज्य से? तो मेघालय राज्य से यहाँ पर आपको इसका संबंध देखने के लिए नजर आएगा, मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। भेदीना कलम फेस्टिवल वाला संबंध कौन सा हो जाएगा? मेघालय से। डांस का संबंध, लाहो का भी संबंध किससे था? तो मेघालय से ही था। इस तरीके से याद रखिए कि एक साथ दो तीन क्वेश्चंस क्लिक हो जाए माइंड के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajshree Shirke was given which of the following prestigious dance award of 2013 for her excellence in Kathak. सवाल है, राजश्री शिर्के को कथक में उनकी उत्कृष्टता के लिए 2013 का निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिष्ठित पुरस्कार जो है उससे सम्मानित किया गया था? सर ये क्वेश्चन SSC CGL में पूछा गया है, तो आप समझ सकते हो कम से कम लेवल क्या रहने वाला है सर। मिनिमम से मिनिमम अगर आप देख के चलोगे तो लेवल क्या रहने वाला है आप समझ सकते हो। Sangeet Natak Akademi award, Padmashri award, Kalidas Samman या फिर नेशनल फिल्म अवार्ड। पद्मश्री पुरस्कार की अगर हम बात करें तो चौथा भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार मिल जाएगा, ठीक है ना, नागरिकता सिटीजन पुरस्कार की अगर हम बात करें। कालिदास सम्मान का संबंध भारत में किस राज्य से मिलेगा? तो मध्य प्रदेश से आपको मिल जाएगा। नेशनल फिल्म फेस्टिवल के बारे में हम जानते ही हैं। सवाल का सही जवाब क्या है सर? बहुत कम लोग इस क्वेश्चन का, देखिए जैसे वन और थ्री में हमें कंफ्यूजन है, कई लोग टू भी दे रहे हैं सवाल का सही जवाब, तो आप समझ सकते हैं कि one of the finest question है। और ये भी चीज समझ सकते हैं कि यार ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, कुछ अलग नहीं पूछेगा सर। एमटीएस हो, सीएचएसएल हो, सीजीएल हो, सीपीओ हो, स्टेनो हो, कम से कम लेवल ये रखेगा, कम से कम लेवल ये रखेगा। सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब है Sangeet Natak Akademi. Option number A question का सही आंसर है संगीत नाटक अकेडमी, इस सवाल का सही और सटीक जवाब है। राजश्री शिर्के, ठीक है, प्रेस्टीजियस डांस अवार्ड दिया है। एक सवाल और पूछूंगा, इनका संबंध किस डांस से है?
इनका संबंध किस डांस से है? एक सवाल यहाँ पर और पूछूंगा, इसका जवाब और दे दीजिए। अगला सवाल, Jat Jatin is a folk dance of which Indian state? Jat Jatin का संबंध या जाटा जतिन का संबंध किस प्रदेश लोक नृत्य से आपको मिल जाएगा? किस राज्य का folk dance आपको देखने के लिए मिलेगा? सवाल यहाँ पर यह है। भारत में किस राज्य का folk dance है सर? बिहार से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं भाई, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा। क्लास को एक बार फटाफट से लाइक और क्लास को एक बार फटाफट से शेयर कर दीजिए। सवाल के सही जवाब की अगर हम बात करें, सवाल का सही जवाब यहाँ पर आपको बिहार देखने के लिए मिलेगा। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है, बिहार इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। इसके साथ साथ एक सवाल और पूछूंगा, नीतीश कुमार जी कौन सी बार सीएम पद की शपथ ले चुके हैं? इस बार कौन से नंबर की सीएम पद की शपथ उन्होंने ली है, मतलब कितनी बार वो सीएम पद की शपथ ले चुके हैं? एक क्वेश्चन ये और बनता है, सीजीएल की परीक्षा में पूछा गया था, दोबारा एमटीएस और सीएचएसएल जैसी परीक्षाओं में रिपीट हो सकता है। अगला सवाल, अगर आप मेरी पेड क्लासेस करते हैं, अगर आपने मेरी पेड क्लासेस पढ़ी हैं, तो ये क्वेश्चन मैंने मेरी पेड क्लास में थ्योरी में करवाया है। Kelucharan Mohapatra awarded with the Padma Vibhushan in the year of 2000 was a dancer of which of the following classical dance. सवाल है, केलुचरण मोहापात्रा जी की अगर हम बात करें तो उन्हें साल 2000 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बताइए उनका संबंध निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य से है? नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। बहुत बढ़िया। एक चीज हमेशा याद रखना सर, थ्योरी आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, थ्योरी आपको पढ़नी ही पड़ेगी, पेड क्लासेस में आपको आना ही पड़ेगा, एप्लीकेशन पे आपको मूव करना ही पड़ेगा। जैसे आज ऑपरेशंस पढ़ाना है, इससे पहले पीएम प्रेसिडेंट पढ़ाया, वाइस प्रेसिडेंट, उससे पहले अगर हम बात करें सर एक और टॉपिक पढ़ाया, ठीक है, कॉन्टिनेंट पढ़ाए, रामसर साइट पढ़ाई, तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, एक बार आपको आना ही पड़ेगा सर पेड बैचेस में, और पेड क्लासेस को आपको कवर करना पड़ेगा, ठीक है, और ढंग की पेड क्लासेस को कवर करना पड़ेगा भाई। सच बता रहा हूँ यार, मेरे को कभी कभी खुद पे शर्म आती है, या तो कि मैं कुछ गलत काम कर रहा हूँ, या मुझे देखकर शर्म आती है कि यार क्या कर रहे हैं यार लोग। जो नीचे चाय पिला रहा था ना सर बंदा, उसको ऊपर खड़ा कर दिया कॉपी पेन लेकर, बस वो आ रहा है ऑप्शन नंबर बी ले ले, सी ले ले, डी ले ले। अबे यार अगर घास खोदने की नौकरी होती ना सरकारी, कि घास खोदनी है जाके और दिन में चार घासें लगानी है, अबे तो किसी को भी खड़ा कर देते, कम से कम स्टैंडर्ड तो देखो यार। पहले ही हमें अगर स्टार्टिंग से देखें तो हमें सही प्रकार की शिक्षा जो है वो प्रदान नहीं की गई। हम तो सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं सर, एक नंबर टीचर वहाँ पढ़ाते हैं, मगर आप समझते हैं कई बार कुछ जैसे बिहार वाले क्षेत्र देखें, उत्तर प्रदेश, कई सारे क्षेत्र अगर देखें हम, तो वहां पर टीचर आता है सो जाता है, तो पहले ही सही शिक्षा नहीं मिली। अब उसके बाद वो गधे घोड़े बैल चराने वाले कोई भी आ रहा है, करा बी ले ले, ए ले ले, डी ले ले, कसम से बोल रहा हूँ भाई साहब, इतने रैपटे पेले जाएं इनके कि जिंदगी भर याद रहे। अबे खुद तो दे के देख लो कभी पेपर, फिर तो तुम पास करवाओगे किसी को। मैं रात को सर डेढ़ बजे मैं क्लास देख रहा, एक बंदा पढ़ा रहा, और मैं ये देख रहा ये तो पानी पिलाता था कल तक नीचे, यार ये बंदा पढ़ा रहा है।
कह रहा बी लिख लो, ए लिख लो। अबे यार मतलब सच बता रहा हूँ, मेरी रूह कांप गई रात को सोचकर, मेरे को लगा मैं ही गलत काम कर रहा हूँ यार, मुझे लगता है मैंने ही कोई गलत प्रोफेशन चुन लिया है। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही जवाब है। सर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, मैं फिर बोल रहा हूँ, जब मैं classical dance पढ़ाता हूँ पेड बैचेस में तो केवल classical dance से संबंधित 120 क्वेश्चंस बनते हैं, 120 क्वेश्चंस। उसके बाद अगर आप इंक्लूड कर लेंगे इसमें अवार्ड्स को भी तो कम से कम 80 क्वेश्चंस और बनेंगे, 200 क्वेश्चंस बनते हैं सर classical dance से, 200 क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। Who among the following contemporary style dance was first Indian dancer to receive the dance WEB Europe scholarship? He is he she also won 2002 American Choreographer Award for his her work in the movie Lagaan. पहले भी पढ़ा है क्वेश्चन हमने, हमने पहले भी पढ़ा है क्वेश्चन सर, ये जवाब दीजिए। चलिए जी क्या रहेगा? पता तुम्हारी जिंदगी के साथ खिलवाड़ हो रहा है भाई, और किसी के साथ खिलवाड़ नहीं हो रहा। मेरे को लगता है कि बिठा के ना ऑनलाइन लाइव पेपर करवाना चाहिए लोगों का कि अबे खुद तो दे के दिखाओ तुम्हें कितने आते हैं, फिर मुझसे दिलवा लो पॉलिटी के मैं 120 में से 119 क्वेश्चन ठीक करने का दम रखता हूँ। हजार क्वेश्चन, 3000 क्वेश्चन, 6 घंटे की मैराथन। एक धुरंधर मिला मुझे, पुराना धुरंधर बता रहा हूँ कसम से, उसको तो देखकर कभी कभी ऐसा लगता है कि उसे तो बाहर पीटा जाए। पता है क्या बोल रहा हूँ? कह रहा मेरी लगाओ सीजीएल में। मैं लगा लो भाई, मैं थोड़ी मालिक हूँ, मालिक जो है उनसे बात कीजिए, मेरी लगा दो सीजीएल में। मैं अच्छा, कह रहा मैं सबसे बड़े एग्जाम में पढ़ा रहा हूँ अभी, भारत का जो सबसे बड़ा एग्जाम है। मैं कौन सा? कह रहा जीडी में। अच्छा, मैं तो जीडी बड़ा है सीजीएल? कह रहा जीडी बड़ा है। कह रहा वहां वैकेंसीज 54,000 है और सीजीएल में कितनी है? 20,000 है, तो कौन सा बड़ा? जीडी बड़ा है। तो जूता पहन रखा तो दिल कर रहा था बजाऊं भाई साहब रैप्टे इसके जूता उतार के। अबे शर्म, तुम तुम्हारे खानदान में कोई निकाल दे सीजीएल तो मैं पढ़ाना छोड़ दूं, पूरे पूरे खानदान में कोई निकाल दे सीजीएल। अजीब बात, कह रहा जीडी बड़ा क्योंकि उसमें वैकेंसी ज्यादा है, कह रहा सीजीएल छोटा पेपर है। मैं तो यूपीएससी तो फिर बहुत छोटा हो गया, उसमें तो 700 है केवल। और फिर शर्म से डूब मरने का दिल करता है मेरा कई बार देखकर लोगों को, ऐसी अनोखे प्राणी। तुम खुद बताओ ऐसे बंदों का क्या किया जाए, उन्हें जीडी पढ़ाने के लिए भी क्यों दे रखा है भाई? अबे वो जीडी, वो छठी क्लास का पेपर पास ना कर पाए, सरकारी नौकरी में बिठा दिया जाए तो। टेरेंस लुइस बहुत सारी वीडियोस आपको बनाते हुए दिखाई देते हैं, डांस इंडिया डांस में कई बार जजेस के रूप में आपने देखा होगा टेरेंस लुइस को। सर ये क्वेश्चन SSC CGL जैसी एक परीक्षा में पूछा गया है भाई, SSC CGL के एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा शक्ति मोहन के बारे में आपने कई बार सुना होगा, डांसर है, डांस इंडिया डांस ही जीती थी शक्ति मोहन की भी अगर हम बात करें तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, Rukmini Devi Arundale is the exponent of which of the following Indian classical dance. Rukmini Devi Arundale ji की अगर हम बात करें तो निम्नलिखित में से किस नृत्य से इनका संबंध आपको देखने के लिए मिलेगा? ठीक है, चलिए जी, रुक्मणी देवी अरुंडेले जी की अगर हम बात करें, इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था साल उन्नीस सौ छप्पन में, 1956 में। किससे सम्मानित किया गया था? पद्म भूषण से इन्हें सम्मानित किया गया था। वो साल कौन सा था? वो साल था उन्नीस सौ छप्पन, 1956 में इन्हें सम्मानित किया गया था इस पुरस्कार से। यहीं पर आपने पढ़ा होगा वो सातवां संवैधानिक संशोधन, seventh amendment of Indian constitution, ठीक है ना, भाषाई आधार पर जहाँ पे रीऑर्गेनाइजेशन या रिकंस्ट्रक्शन, रिक्रिएशन ऑफ स्टेट्स किया गया था। रुक्मणी देवी अरुंडेले जी के बारे में अगर हम बात करें तो भारत में सबसे पुराने classical dance से इनका संबंध है। 5000 साल पुराना classical dance है। भारत मुनि के जो लेख आपको लिखा हुआ मिलेगा उसमें कहीं ना कहीं जिक्र मिल जाएगा भरतनाट्यम का। भरतनाट्यम का नाम ही भारत मुनि के नाम पर पड़ा है। भारत में तमिलनाडु राज्य से संबंधित मिल जाएगा। एम के स्टालिन मुख्यमंत्री मिल जाएंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं इंपॉर्टेंट, ठीक है, ध्यान से पढ़ना सर। रीजनिंग का क्वेश्चन लेकर आया हूं, कहां पर? जीके के अंदर, प्लीज ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन जीके में ही पूछा गया था भाई, दिक्कत ये है, ठीक है। सवाल है, select the option that is related to the third word in the same way as the second word is related to the first word. The word must be considered as a meaningful English word and must not be related to each other based on the numbers of letters, numbers of consonants, vowels in the word. Movie का जो शब्द है उसका अर्थ होता है, उसका संबंध होता है डायरेक्टर से। ऑर्केस्ट्रा का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सवाल यहाँ पर यह है। सर जीके में ही पूछा गया था और डांस में ही पूछा गया था, दिक्कत यह है, ठीक है, जीके में ही पूछा गया था और डांस में पूछा गया था। सवाल यहाँ पर यह है, क्या रहेगा सवाल का सही और सटीक जवाब? Based on the number of letters, numbers of consonant, vowels in the world, word, ध्यान से पढ़ना, ए ई आई ओ यू, ऐसे ही होता है ना, ठीक है। जब ये सवाल पूछा गया था, इस सवाल का सही जवाब डिपार्टमेंट ने क्या दिया है? कंडक्टर दिया है। ऑप्शन नंबर 2 सवाल का सही जवाब है, कंडक्टर इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है, ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है, Kagyud dancer, a customary dance festival which is celebrated annually in Sikkim falls in a month of. सवाल है, कैग्यद नृत्य सिक्किम में प्रतिवर्ष मनाया जाने वाला एक पारंपरिक नृत्य उत्सव है, किस महीने में मनाया जाता है, किस मंथ में मनाया जाता है? सवाल यहाँ पर यह है, मई में, अक्टूबर में, दिसंबर में या फिर अगस्त में। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल स्क्रीन पर है, क्या रहेगा सवाल का सही और सटीक जवाब?
कैगेट नृत्य की यहाँ पर वो बात कर रहा है, कौन से मंथ में मनाते हैं। देखो सबसे पहले तो वो डायरेक्ट पूछ सकता है सवाल C H S L M T S जैसी परीक्षा में कि इसका संबंध भारत में किस राज्य से है, तो संबंध इसका मिल जाएगा सिक्किम से, कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान। इसके अलावा किसके लिए फेमस है, रेड पांडा के लिए फेमस है, सिक्किम से संबंधित और बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, इस चीज को याद रखना। सिक्किम पे एक संबंध बनता है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री यहाँ पर कौन सी मिल जाएगी, कई बार बना है वो क्वेश्चन भी। बुद्धिस्ट मठ यहाँ पर कौन सा मौजूद है, मोनेस्ट्री यहाँ पर बुद्धिस्ट कौन सी आपको नजर आ जाएगी, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री। ठीक है, सवाल का सही जवाब क्या रहेगा, मई के महीने में, अक्टूबर के महीने में, दिसंबर के महीने में या फिर अगस्त के महीने में। चलिए ट्राई कीजिए एक बार। एक चीज याद रखना सर, हॉर्नबिल फेस्टिवल जब मनाया जाता है तभी ये मनाया जाता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल को तब मनाते हैं, हॉर्नबिल फेस्टिवल को मनाया जाता है दिसंबर के महीने में। और इस सवाल का भी सही जवाब क्या है, इस सवाल का सही जवाब भी आपको दिसंबर का महीना, मतलब दिसंबर के मंथ में ही ये फेस्टिवल भी आपको मनाते हुए नजर आएगा। सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल स्क्रीन पर है, the Mohiniyattam dance form originated from which state. ये बेसिक है, इसका जवाब आप सभी लोग सही दे सकते हैं। एनआरसी सीए में क्या डिफरेंस है, ठीक है जी, मैं बता दूंगा आपको, एक पूरा प्रॉपर इवेंट कर दूंगा इसके ऊपर कि एनआरसी और सी डबल ए में क्या अंतर है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में क्या अंतर है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मोहिनीअट्टम डांस की अगर हम बात करें तो भारत में किस राज्य से ओरिजिनेट इसको बताया गया मोहिनीअट्टम नृत्य को। हम सभी लोग जानते हैं कथकली हो चाहे मोहिनीअट्टम हो, संबंध भारत में केरल राज्य से मिल जाएगा। केरल से संबंध, फिर बोल रहा हूँ भाई, आठ क्वेश्चन पढ़े हैं तुमने हाल फिलहाल में केरल से संबंधित। मैंने टॉपिक पढ़ाया था first in India first in world, first in India first in world करके राज्य पढ़, वो पढ़ाया था टॉपिक। जैसे उसमें क्वेश्चन था पाम लीफ म्यूजियम वाला, पाम लीफ म्यूजियम दुनिया का पहला कहाँ खोला गया, केरल में। ऐसे आठ क्वेश्चन पढ़ाए हैं केरल से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा ही। ठीक है, पिनाराई विजयन मुख्यमंत्री मिल जाएंगे केरल के देखने के लिए आपको, केरल के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल, which of the following dances is primarily performed in the Indian state of Bihar. सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य है जो केवल बिहार में परफॉर्म किया जाता है। इससे बेहतर क्वेश्चन मुझे ये लगता है, ये बताइए कुमाती नृत्य भारत में किस राज्य में परफॉर्म किया जाता है। घूमर की अगर हम बात करें तो राजस्थान से संबंध आपको मिल जाएगा, दीपिका पादुकोण, घूमर घूमर घूमर। पद्मावती की बात करें किसके द्वारा लिखी गई थी, मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा। काली बेलिया नृत्य की अगर हम बात करें तो एक folk dance है, कैसा डांस है, folk dance है। यूनेस्को की इंटेंजिबल लिस्ट में भी रखा गया है इसे, यूनेस्को की इंटेंजिबल, यूनेस्को की इंटेंजिबल लिस्ट में भी कहीं ना कहीं आपको ये नजर आएगा। और अगर हम बात करें यूनेस्को की इंटेंजिबल लिस्ट के बारे में कब जोड़ा गया था, तो साल 2010 के आसपास इसे जोड़ा गया था, जब चाऊ को भी जोड़ा गया था, इसको भी याद रखना। इसके अलावा अगर हम बात करें सवाल का सही जवाब क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है विदेशियों सवाल का सही और सटीक जवाब है। ठीक है, आंसर का जवाब क्या है वो आपने देख लिया, विदेशिया, ठीक है, विदेशिया इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर मिल जाएगा। कुमाटी की अगर हम बात करें तो भारत में केरल राज्य से संबंध इसका आपको देखने के लिए मिलेगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, कुमाटी वाला पूछा नहीं गया है तो पूछने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे, इसलिए बोल रहा हूँ। इसी को कुमाटी गली भी बोलते हैं, कुमाटी भी बोलते हैं। किस राज्य से संबंध है तो केरल राज्य से इसका संबंध आपको देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल। अगला सवाल है, name the first Odissi classical dancer of Orissa who was conferred with the Padma Vibhushan award. पीछे भी पढ़कर आए हो ये क्वेश्चन आप, सेम क्वेश्चन था, बस थोड़ी सी लैंग्वेज बदलकर दोबारा ही सीजीएल में पूछा गया। सेम क्वेश्चन था, थोड़ी सी लैंग्वेज बदलकर दोबारा सीजीएल जैसे एक जीडी से छोटे एग्जाम में पूछा गया। ऐसा कहने वाले एक मैथ्स के बहुत महान टीचर आपको मिलेंगे। कसम से मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई थी वो सुन के। मैंने फिर मैंने यूं हिलाई गर्दन में, क्या कह रहा वो तो जीडी बड़ा है। अच्छा मैं आइए कभी हवेली पे आइए, स्वागत करेंगे आपका गाना गा के कि स्वागत नहीं करोगे मेरा भाई। मैं तो कभी कभी मैं लिटरली मेरे से कोई बोलता है ना मेरे को पढ़ा, मेरे को कहीं करवा दो, मैं मैं भाई पढ़ ले, कुछ नहीं रखा भाई इन मोह माया में कुछ नहीं रखा, मैं पढ़ ले। चलिए क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? दशहरा में लड़कियां मटके के अंदर जीप जला के घूमती हैं और जजिया गीत गाती हैं। बहुत बढ़िया। इसका संबंध किससे रहेगा? सवाल का सही जवाब क्या है? केलुचरण मोहापात्रा जी सवाल का सही और सटीक जवाब है। आ सकता है भाई क्वेश्चन साल 2000 पीछे पढ़कर आए हो, ठीक है, सोनल मान सिंह के बारे में भी आपने पढ़ा है, क्लियर? नहीं पढ़ा तो मेरी पेड क्लासेस करोगे तुम्हें समझ आ जाएगा कि क्या पढ़ा रहा है ये बंदा। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा डांस फॉर्म है जो ओरिजिनेट होता है साउथ इंडिया से? निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली की उत्पत्ति दक्षिण भारत से नहीं होती? होती है तो भी बता दोगे, नहीं होती तो भी बता दोगे, मगर वो बोल रहा है नहीं होती। कथकली की उत्पत्ति, कुचिपुड़ी की उत्पत्ति, सतारिया की उत्पत्ति, भरतनाट्यम की उत्पत्ति। अगर आप ऐसे बनाकर देखोगे या फिर वही मेरे वाला सिंपल मेथड बनाकर देखोगे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, तो हम जानते हैं साउथ इंडिया में कौन कौन से मिल जाएंगे। कथकली का संबंध साउथ इंडिया से, कुचिपुड़ी का संबंध साउथ इंडिया से, भरतनाट्यम का संबंध साउथ इंडिया से, ठीक है, पढ़ रखा है। केरल से संबंधित हो गया, किससे संबंध हो गया सर इसका? आंध्र प्रदेश से। इसका संबंध किससे हो गया? तमिलनाडु से। मोहिनीअट्टम का संबंध किससे हो गया? केरल से। सतारिया का संबंध किससे हो जाएगा? ईस्ट इंडिया वाले क्षेत्र से। किस राज्य से मिल जाएगा? तो असम राज्य से संबंधित ये आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। हर चीज को ना थोड़ा सा कैलकुलेटिव तरीके से सॉल्व कीजिए ताकि वो लंबे समय तक आपको याद रहे, ऑटोमेटिक बेसिस पे याद रहेगा। इससे सच बता रहा हूँ, जो मेरे साथ साथ ऐसे ड्रॉ कर रहा था ना उसको जिंदगी भर याद रहेगा। वो बार बार भी अगर चीजों को याद रख रहा था ना तो भी उसको अब याद रहेगा ऑटोमेटिकली कि यार बंदे ने बताया तो सही था।
अगला सवाल है, Sunanda Nair is a famous performing which of the following dance form. सवाल है सुनंदा नायर जी का संबंध निम्नलिखित में से किस डांस से आपको देखने के लिए मिलेगा। एक क्वेश्चन और बहुत बार कई बार एग्जाम में पूछा गया है, यक्षगान डांस का संबंध भारत में किस राज्य से है? तो इसका संबंध उस राज्य से मिलेगा जिससे आपको वो कैंप गावड़े या कैंपा गावड़े मिल जाएंगे। वो कैंपा गावड़े याद है भाई, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी याद है? स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी के बारे में, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी के बारे में याद है, उम्मीद करता हूं टिक कर दोगे तुम लोग। सुनंदा नैयर जी का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से आपको देखने के लिए मिलेगा या किस डांस से आपको देखने के लिए मिलेगा? सवाल सिंपल सा ये है। सवाल का सही जवाब है मोहिनीअट्टम। अब देखो यहाँ पर गाड़ी खत्म नहीं होती, जैसे मैंने जितने क्वेश्चन अभी तक डील करवाए हैं, इसको तो रैपिडली करवा रहा हूँ, जितने क्वेश्चन डील करवाए हैं एक अवार्ड और इनसे संबंधित पढ़ लेना। इन्हें जो भी हाईएस्ट अवार्ड दिया गया है आज तक वो तुम्हारे कॉपी में जरूर नोट हुआ होना चाहिए, तो ही काम चलेगा, ठीक है। हाँ सर बहुत दिन हो गए सर छोड़े हुए एजुकेशन अड्डा जी, छोड़ने के पीछे वजह थी सर, बहुत सारी वजहें थी, जैसे बाकी लोग छोड़ कर गए हैं सर जिस रीज़न के कारणवश, उसी कारणवश मैं छोड़कर आया हूँ, ठीक है। सवाल का सही जवाब क्या रहेगा? सवाल का सही जवाब है मोहिनीअट्टम। मोहिनीअट्टम का संबंध भारत में किस राज्य से है? केरल से। मोहिनी भगवान विष्णु का अवतार दिखाई गई है, जिसमें आप देखेंगे वो भस्मासुर नाम का व्यक्ति था जो सबको भस्म करने के, कई सारी स्टोरी ये चलनी चाहिए मार्केट में। वैसे एक व्यक्ति ऐसा जिसपे हाथ रख दे भस्म कर दे, तो वैसे ही भाई एक राक्षस हुआ करता था जिसपे हाथ रख रहा था उसको भस्म कर रहा था, वो भगवान को भस्म करने निकला था। मोहिनी का अवतार लिया भगवान विष्णु ने, नृत्य करते हुए उसको भी साथ में नृत्य करवाया और उसने अपने ही सर पर हाथ रख लिया और वो खुद ही भस्म हो गया। सवाल का सही जवाब क्या है? मोहिनी आट्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल। अगला सवाल है Rani Karna Nayak who was awarded the Padma Shri in 2014 was a dancer. Rani Karna Nayak जिन्हें 2014 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, एक नृत्यकी थी, किस डांस से उनका संबंध है? क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? <coughs> मोहिनी बनना पड़ा भाई, देख लो, डांस ऑफ जादूगरनी भी इसे कहा गया। ये भाई साहब पेड क्लास के स्टूडेंट है मनीषा, इसको अगर बिल्कुल proper as it is word to word चीजें याद हैं तो हाँ। रानी कर्णा नायक का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से आपको मिलेगा? क्वेश्चन देखो कैसे पूछा है, कभी भी स्ट्रेट फॉरवर्ड कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा। अगर तुम ये उम्मीद लगा के बैठे हो ना, तुम पेपर में जाओगे और वहां गाना चल रहा होगा अरिजीत सिंह का और तुम्हारे लिए साथ में भाई साहब वायलिन बज रहा होगा, शाहरुख खान खड़ा होगा बाहें फैलाए, और वहां से वो गाना चल रहा होगा कि दुनिया में कितनी है मोहब्बतें फिर भी दिल में है चाहते, और तुम क्वेश्चन पे क्वेश्चन टिक कर रहे होगे। कभी ऐसा नहीं होगा सर, देगा ही नहीं स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, इस चीज को याद रखना। घुमाएगा ही घुमाएगा, एक क्वेश्चन में एक से ज्यादा स्टेटमेंट देने ही वाला है।
रानी कर्णा नायक देने को डायरेक्ट भी दे सकता था कि इनका संबंध किस डांस से है, मगर बच्चा कंफ्यूज नहीं होता, उसने आगे का भी दे दिया। इन्हें पद्मश्री दिया गया था 2014 में। अब दे जवाब दम है तो वो खुद बोल रहा है, कह रहा अब गा गाना, तुझे बनाऊं, अब तुझे सिंगर बनाऊं यहीं पे पेपर में। सवाल का सही जवाब कथक है, ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है कथक, इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। ठीक है, तीन चार क्लासेस लूंगा सर अवार्ड्स की, मतलब डांस वाली, तो ही जाकर तुम्हारा कहीं ना कहीं सीजीएल में डांस वाले क्वेश्चन टिक होंगे। भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्यांगना यामिनी कृष्णमूर्ति को 2016 में निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सर डंके की चोट पे बोलता हूं, अगर आपने मेरी पेड क्लासेस ली है ना, और मेरे बोलने पर पेड क्लासेस में जब मैं बोलता हूं कि यामिनी कृष्णमूर्ति से संबंधित चार सवाल और बनेंगे, तो अवार्ड्स और इनसे लिख लियो, इन्हें पद्मश्री कब दिया, कौन सा पुरस्कार कब दिया। अगर तुमने लिख रखा है उस तरीके से तो भाई साहब धुआं काट के आओगा बच्चा पेपर में। ठीक है, भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्यांगना यामिनी कृष्णमूर्ति को 2016 में निम्नलिखित में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? क्या रहेगा सवाल का सही जवाब? सवाल का सही जवाब है Padma Vibhushan, second highest honour of India, Bharat का दूसरा सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया, पद्म विभूषण से इन्हें सम्मानित किया गया। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध निम्नलिखित में से किस classical dance से है? एक दे देगा, बोलेगा बताइए दूसरा कौन सा है, कथक है, कुचिपुड़ी है, मोहिनीअट्टम है, ऐसे दे सकता है, याद रखिएगा। हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, भरतनाट्यम के साथ बच्चा हो सकता है कथकली टिक कर देगा या मोहिनीअट्टम टिक कर देगा, कुचिपुड़ी डांस कम टिक करेगा। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन को याद रखना, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब है पद्म विभूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल, which of the following is famous for folk dance of Orissa? निम्नलिखित में से कौन सा उड़ीसा का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? बिरहा, घूमर, कलबेलिया या फिर रंगबाटी। सबसे पहले तो भाई इन दोनों को काट देते हैं, उसके बाद कंपटीशन कर लेते हैं, जो होगा देखा जाएगा। घूमर और कालबेलिया के बारे में पीछे पढ़कर आए हैं। कालबेलिया नृत्य जो किया जाता है बीन की ताल पर, उसे आप कालबेलिया नृत्य के नाम से जानते हो, ठीक है। एक सवाल और पूछूंगा, बिरहा का संबंध भारत में किस राज्य से है? ये जो बिरहा नृत्य आपको मिल जाएगा, एक Folk Dance आपको मिल जाएगा, इस Folk Dance का संबंध भारत में किस राज्य से आपको देखने के लिए मिलेगा, इसका स्टेट और बता दीजिए। और जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना उड़ीसा से संबंधित, उसका संबंध है रंगबाटी, किस राज्य से संबंधित आपको मिल जाएगा? तो उड़ीसा राज्य से संबंधित आपको मिल जाएगा। क्या रंगबाटी की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। Classical dance कौन सा है उड़ीसा का? तो यहाँ से आपको उड़ीसी नृत्य देखने के लिए मिलेगा, इसे भी याद रखना। केवल बिरहा बच गया, बिरहा का संबंध भारत में किस राज्य से है एक बार ये बता दीजिए। बिहार उत्तर प्रदेश से। बिरहा का संबंध भारत में किस राज्य से है? इन दोनों का संबंध किससे मिल जाएगा? ये दोनों तो भाई राजस्थान से मिल जाएंगे। फिफ्टी फिफ्टी तक तो तुम्हें ले आएगा वो, उसके बाद चॉइस टफ होती है, ये चीज ध्यान रखना। एक छोड़ दिया बिरहा वाला, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल, Guru Kelucharan Mohapatra who was awarded the Padma Vibhushan award. तीसरी बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन सर, सीजीएल में as it is question repeat हुआ है, एज इट इज, ठीक है। गुरु केलुचरण मोहापात्रा जिन्होंने 2000 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, भारत में निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य से इनका संबंध आपको देखने के लिए मिलेगा? फर्स्ट उड़ीसी डांसर ही आपको मिल जाएंगे जिन्हें सम्मानित किया गया पद्म विभूषण पुरस्कार से साल 2000 में। रिपीटेड क्वेश्चन सीजीएल में बार बार रिपीट हुआ है ये question, shift by shift question repeat हुआ है। सवाल का सही जवाब क्या है? उड़ीसी इस क्वेश्चन का सही और सटीक जवाब है। और अगर आप मेरी पेड क्लासेस लेते हैं या फिर अगर आपने मेरी पेड क्लासेस ली हैं, जब मैं पढ़ाता हूँ क्लासिकल डांसर, तो ये मान लीजिए जब मैं केवल उड़ीसी पढ़ाता हूँ ना, तो उसमें भी पता है कितने क्वेश्चन बनते हैं, 36 के आसपास क्वेश्चन बन जाते हैं उड़ीसी नृत्य से, 36 क्वेश्चन केवल उड़ीसी नृत्य से बनते हैं। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है उड़ीसी इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। अगला सवाल है, Jagoi and Cholam are two main division in which classical dance. वो बोल रहा है कि जागोई और चोलम किस शास्त्रीय नृत्य में दो मुख्य भाग हैं, दो मुख्य भाग, दो पार्ट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। चलिए अगला सवाल, बहुत बढ़िया सम्राट, तेरी नौकरी लग जानी चाहिए भाई इस साल, पूरे चांसेस हैं, लड़की ढूंढ ले तू सीधा शादी के लिए बोल दे, कह रहा लाल शाही से लिख कर दे दूँ आप शादी पक्की है, ऐसे बिल्कुल पूरा कॉन्फिडेंट बेसिस पे बोल दे भाई, ठीक है, लगनी चाहिए, बिल्कुल पूरी उम्मीद है तेरी नौकरी लगनी चाहिए भाई इस साल हंड्रेड परसेंट वाली बेसिस पर, क्योंकि देख सी एच एस एल दोबारा आ रहा है नौ मई को, सी जी एल दोबारा आ रहा है, इसके अलावा मतलब सी जी एल तो आ ही रखा है ये, ठीक, फॉर्म भर दो भाई, नहीं भरा तो एम टी एस दोबारा आ रहा है, रेलवे की कई सारी वैकेंसी आ रही है। मैं तेरे को गारंटी देता हूँ एक नहीं कम से कम तेरे तीन पेपर क्वालिफाई हो जाएंगे इस साल, तीन पेपर। बस तू हाथ मांग ले जिसका मांग ले, बोल दे जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, हाँ वैसे ही वाला, ठीक है, आ रहा हूँ सिमरन, हाँ आ रहा हूँ बोलियो भाई, जा रहा हूँ मत बोल दियो कि जा रहा हूँ सिमरन। सवाल का सही जवाब क्या है? सवाल का सही जवाब मणिपुर है। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही जवाब है मणिपुर इस क्वेश्चन का, मणिपुरी इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। दो टाइप्स मिल जाएंगे, जगोई और चोलम किस नृत्य से संबंधित, तो मणिपुरी से नृत्य से संबंधित, ये दो डिवीजन आपको देखने के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following dance forms is mention in the ancient text of Viharmala. पढ़ाया है भाई, जब मैं स्टार्टिंग में शुरू करता हूँ ना मेरा classical dance, तो उसमें एक दिन की क्लास में तो मैं थ्योरी में ये समझाता हूँ ये सारी चीजें। तो विहारमाला के प्राचीन ग्रंथ में निम्नलिखित में से किस नृत्य का उल्लेख आपको मिल जाएगा? चलिए क्या रहेगा सवाल का सही जवाब सर? निम्नलिखित में से किस डांस का उल्लेख आपको यहाँ पर मिल जाएगा? सतारिया, मोहिनीअट्टम, मणिपुरी या फिर उड़ीसी। हम पहले भी पढ़ चुके हैं, इसका संबंध असम राज्य से आपको देखने के लिए मिलेगा। सतारिया नृत्य की अगर हम बात करें, मोहिनीअट्टम का संबंध आपको केरल से देखने के लिए मिलेगा, मणिपुरी का मणिपुर से, उड़ीसा का उड़ीसी से, उड़ीसी का उड़ीसा से। सवाल का सही जवाब है मोहिनीअट्टम। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब है। एज इट इज छपेगा क्वेश्चन, कोई चेंज नहीं होगा क्वेश्चन में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, ये छब्बीसवें नंबर का क्वेश्चन, इसे होमवर्क के रूप में छोड़ देता हूँ। One of the finest question है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ग्रामीण कर्नाटका, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में लोक नृत्य को लोकप्रिय बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसे पद्मश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था? इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना। बढ़िया क्लास थी, मतलब मुझे लगता है कि एक अच्छा कंटेंट आपको डिलीवर हुआ है, एक अच्छा कंटेंट आप तक पहुंचा है। और अगर मैं बोल कर लाया था कि मेरे को पढ़ाना है डांस, classical dance और Folk dance, तो पूरी की पूरी क्लास उसी पर बेस्ड थी। एक बीच में सवाल डाला था, वो भी भाई कहीं ना कहीं डांस को रिलेट कर रहा था, वो जो क्वेश्चन था रीजनिंग जैसा, ठीक है। अदरवाइज सारे के सारे पॉइंट बिल्कुल एज इट इज संबंधित थे हमारी क्लास से, जो टॉपिक था वही था। इस क्लास की पीडीएफ आपको मिल जाएगी triple eight two one zero three nine one five, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिए। एक ग्रुप बना रखा है, 210 के आसपास बच्चे हैं, उस ग्रुप में ऐड हो जाइए। क्लासेस की उसमें लिंक भी मिल जाता है, मेरी क्लास का लिंक मैं शेयर कर देता हूँ क्लास से पहले, और पीडीएफ भी वहाँ पर शेयर कर देता हूँ। वहाँ पे क्लास का लिंक मिलते ही क्लास लेने आ जाया कीजिए। सर मैथ्स नहीं आती क्या करूँ? मेरी क्लास से पहले क्लास होती है विजय सर की, एक बार लेकर देखिए, फिर भी कोई दिक्कत होगी तो फिर मैं भी गाइड कर दूंगा, परेशान मत होइए, ठीक है। मुझे Oliveboard की टी शर्ट चाहिए सर सिलेक्शन के बाद। बिल्कुल भाई अभी भिजवा, भिजवा देंगे घर तेरे। तू बता लड़की लेके घर भी भिजवा दूँ टी शर्ट सीधी, दोनों के घर एक एक टी शर्ट, दोनों पहन के सेल्फी भेज देना। तो नौकरी लगे यार बढ़िया ज़बरदस्त, तेरी शादी में बिल्कुल घोड़े के आगे नाचने वाला हूँ मैं, ठीक है। God bless you all of you. उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों की एक अच्छी सरकारी नौकरी जल्द ही लग जाएगी। अच्छे से पढ़िए यार, ऐसा नहीं है इम्पॉसिबल है सर, बस ये बात है कि <clears throat> सही बंदे का चुनाव ज़रूरी है। अब जो ये बोल रहा है कि जीडी बड़ा पेपर है सीजीएल से, वो अनोखा ही नमूना है, उसने कुछ ज़िंदगी में कोई पेपर नहीं दिया। तो फिर ऐसे लोगों से बचिए, सावधान रहिए। सच बता रहा हूँ सर, सावधान रहिए। इस कंटेंट को भी प्रिपेयर करने में ना सर, मैं सच बता रहा हूँ, 25 क्वेश्चनों को भी और डिटेल में एनालिसिस करने में भी कम से कम सर 2 घंटे का समय लगता है। तो जो बंदा 2 घंटे बैठ के खुद पढ़ सकता है ना, उससे पढ़िए। जो बंदा 2 मिनट नहीं पढ़ सकता खुद बैठ के, जो टाइम पास कर सकता है, वो बोल रहा है मैंने किताबें लिखी हैं, तो उससे मत पढ़िए भाई। उससे बोल तू तेरी किताब खुद पढ़ ले, खुद सिलेक्ट हो जा, फिर बात करिए, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना और अपनों का।